नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम बात करेंगे position of image formed by a plane mirror. एक प्लेन मिरर है हमारे पास, हम इसको मान लेते हैं कि ये एम एम डैश जो है एक प्लेन मिरर है, और यहाँ पे जो इमेज बनेगी, पोजीशन ऑफ जो इमेज होगी वो क्या होगी इस प्लेन मिरर के द्वारा जो बनेगी। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, एक पॉइंट ऑब्जेक्ट ले लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पे आपने एक पॉइंट ऑब्जेक्ट ले लिया, इस ऑब्जेक्ट को आप नाम दे दीजिए कि ये ऑब्जेक्ट ओ है। तो ये जो पॉइंट ऑब्जेक्ट है ये ओ है, ये आपने बिल्कुल मिरर के सामने ले लिया। अब जो है हम इस ऑब्जेक्ट ओ से दो रेज को ड्रा करेंगे जो इस ओ से आ रही हैं। अब अपनी सिंप्लिसिटी के लिए हम एक रे को लेंगे कि बिल्कुल वो नॉर्मल जा रही है, यानी कि बिल्कुल नीचे की तरफ जा रही है। तो वो जो है फॉलिंग नॉर्मल हो रही है, इस मिरर के ऊपर फॉल कर रही है नॉर्मली, यानी कि बिल्कुल परपेंडिकुलर ये फॉल कर रही है। देखिए आप यहाँ पे, यानी कि ये 90 डिग्री का एंगल बनता है। अगर आप देखें तो ये 90 डिग्री का एंगल है। इस ऑब्जेक्ट से सीधा के सीधा ये नीचे आके गिर रही है इस मिरर के ऊपर। जब ये इसके ऊपर सीधा टकराएगी तो रिफ्लेक्टेड बैक भी होगी, यानी कि ये बिल्कुल सीधी कोई रे टकराए तो वो वापस उसी डायरेक्शन में जाएगी मिरर से रिफ्लेक्ट होकर। क्यों? क्योंकि मिरर हमारा प्लेन मिरर है। तो प्लेन मिरर की बात कर रहे हैं, यहाँ पे देखिए प्लेन मिरर है, तो बिल्कुल वापस जो है उसी जो है जिस तरह से वो टकराई उसी तरह से वो वापस चली जाएगी यहाँ से। तो एक रे तो हमने ये ले लेनी है। अब जो दूसरी रे हमने ले ली कि मान लीजिए इस ओ से जो इस मिरर पे इस तरह से गिरी। अब यहाँ पे मान लीजिए ये जो पॉइंट है कोई एन है, और यहाँ पे एक नॉर्मल ले लीजिए कि ये एन डैश है, यानी कि एक परपेंडिकुलर ले लीजिए, यहाँ पर ये टकराई रे, तो यहाँ से आई, इस ओ से आई और इस एन पर, इस एन पॉइंट पर टकराई और इस तरफ ये रिफ्लेक्टेड हो गई। अब ये जो है मान लीजिए एन है, इसको आप पी ले लीजिए कि ये जो एन पी है ये हमारी रिफ्लेक्टेड रे हो गई। तो ये आपको दोनों समझ आई। एक रे तो है हमारी ये जो कि बिल्कुल नॉर्मल है, दूसरी रे ये है, ये रिफ्लेक्ट बिल्कुल वापस हुई है जो कि ये हमने दिखाई है, और ये रिफ्लेक्ट यहाँ पर हुई है एन से पी की तरफ, तो इस तरह से रिफ्लेक्टेड हुई है। अब देखिए जो ये रे फॉल हुई है मिरर के ऊपर, एन के ऊपर ये फॉल हुई है, अगर हम जो है इनको पीछे की तरफ बढ़ा दें, यानी कि एक तो ये रे है और एक ये रे है, अगर आप इनको जो है पीछे की तरफ बढ़ा दें डॉटेड लाइन के साथ इस तरह से, और ये भी जो है ये भी रिफ्लेक्टेड रे है क्योंकि ऊपर की तरफ गई है, ये भी है, तो आपको एक पॉइंट मिलेगा। इस पॉइंट को हम मान लेते हैं कि ये जो पॉइंट है आई है। तो ये जो है ये डाइवर्जिंग है वैसे तो, यानी कि देखिए एक तो इस तरफ जा रही थी, ये जो रिफ्लेक्टेड रे है फर्स्ट वाली, ये फर्स्ट वाली है जो हमने ये दिखाई है, और ये सेकंड वाली है, यहाँ पे ये जो रिफ्लेक्टेड रे है तो ये इस तरफ जा रही थी, तो ये डाइवर्जिंग है, यानी कि ये कभी नहीं मिलेंगी। अब इनको आपने पीछे की तरफ ये डॉटेड लाइनों के अंदर बढ़ा दिया ताकि एक पॉइंट पर जाकर मिले।
तो आपने जब बैकवर्ड इनको बढ़ाया तो डॉटेड लाइन से, तो आपको एक पॉइंट आई मिला। ये जो आई पॉइंट मिला ये क्या है हमारी, ये रियल होगी या वर्चुअल? ये वर्चुअल इमेज होगी, क्योंकि ये कैसे मिली है हमें, जो हमारी रिफ्लेक्टेड रेज हैं उनको पीछे बढ़ाने से ये हमें मिली है, तो ये वर्चुअल इमेज होगी। अब यहाँ पे देखिए जो ये वर्चुअल इमेज है, अब यहाँ पे जो ये ऑब्जेक्ट ओ है और जो इमेज आई है ये क्या है, बिल्कुल जो है नॉर्मल पे एक दूसरे के हैं, यानी कि यहाँ से देखिए और यहाँ तक ये जो है बिल्कुल सीधा जो है नॉर्मल टू द मिरर है। और यहाँ पे अगर आप कोई पॉइंट ले लेते हैं आर, यानी कि आर का ये भी नॉर्मल है ऑब्जेक्ट और आर का ये भी नॉर्मल है जो कि आई है, तो एक तो ये हमें यहाँ पे मिलती है पोजीशन। और जो डिस्टेंस है ऑब्जेक्ट का, यानी कि इस मिरर से यहाँ तक का डिस्टेंस जो है, जो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है वो इक्वल होगा जो हमें इसके अंदर मिरर मिली है, मिरर के अंदर मिली है इमेज, यानी कि ये जो डिस्टेंस है, मान लीजिए डी वन है तो ये डी टू है, दोनों इक्वल होंगे, D one equal to D two रहेगा, यानी कि जितनी दूर ऑब्जेक्ट दिखेगा उतनी ही दूर इसकी इमेज आपको बिहाइंड द जो मिरर है वो दिखेगी। और दूसरी बात, ये जो है हमें इमेज जो मिलेगी वो लेटरली इन्वर्टेड मिलेगी, तो ये भी ध्यान रखना है, ये हमें मिलेगी laterally inverted image. Laterally inverted image कौन सी होती है, जिसके अंदर मान लीजिए आप मिरर है, आपके सामने इस तरह से मिरर है और आप उसके सामने खड़े हैं। लेटरली इन्वर्टेड का क्या मतलब है कि अगर आप अपना राइट हैंड जो है हिलाते हैं, ऊपर उठाते हैं, तो आपको जो इमेज के अंदर, अगर आप इमेज के अंदर देखें उसकी पोजीशन आप ले लें तो आपको जो है लेफ्ट हैंड जो है आपका उठता हुआ दिखाई देगा, यानी कि आपने तो राइट हैंड उठाया, लेकिन अगर आप उस तरफ जो इमेज है वो देखें, उसकी बिल्कुल पोजीशन राइट लेफ्ट देखें, तो उसका लेफ्ट हैंड जो है ऊपर उठता आपको दिखाई देगा। ये लेटरली इन्वर्जन होता है। तो अगर हम जो है मिरर के सामने खड़ते हैं, अपना लेफ्ट हैंड उठाते हैं तो राइट हैंड उठा हुआ दिखता है, राइट हैंड उठाते हैं तो लेफ्ट हैंड हमें उठा हुआ दिखता है। तो ये जो प्रॉपर्टी होती है प्लेन मिरर की, इसको लेटरल इन्वर्जन बोलते हैं। तो इमेज क्या होगी यहाँ पे, लेटरली इन्वर्टेड होगी। तो ये भी हमें ध्यान रखनी है, यानी कि शीशे के अंदर जो हम इमेज देखते हैं वो हमारी लेटरली इन्वर्टेड इमेज होती है। तो ये होती है position of image formed by a plane mirror. Plane mirror के अंदर हमने दो रे ली, एक नॉर्मल और एक इस तरह से रिफ्लेक्टेड है, तो हमें मिली ये पोजीशन। तो इस तरह से आप कोई भी पोजीशन जो है वो फाइंड आउट कर, कर सकते हैं। आगे आगे हम उसको फाइंड आउट करते चलेंगे। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।